गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम कक्षा बारह वाणिज्य और कला वर्ग के छात्रों को वाक्य वाक्य के प्रकार और उनकी परिभाषाओं को उदाहरण सहित समझने का प्रयत्न करते हैं। स्टूडेंट्स, जैसा आप जानते हैं कि वाक्य अर्थ के आधार पर पाँच प्रकार के होते हैं तथा बनावट के आधार पर उनके प्रकार अलग होते हैं। आपको यह भी संज्ञान है कि अंग्रेजी वर्णमाला में कुछ 26 अक्षर होते हैं। इन अक्षरों के अर्थपूर्ण मेल को शब्द कहते हैं। शब्द वे अक्षर समूह होते हैं जिनका एक अर्थ होता है, जैसे M A N man, T E A C H E R teacher, Q U A double R E L quarrel, intelligent success. Isn't it? It means ये शब्द हैं और इनका अर्थ है। अब नीचे के शब्द समूह को देखिए जिसमें लिखा हुआ है intelligent teacher can teach students, अर्थात ये पाँच शब्दों का शब्द समूह है। इस शब्द समूह का एक पूर्ण आशय है और इस आशय युक्त शब्द समूह को ही वाक्य कहते हैं। अर्थात शब्दों का वह समूह जिसका एक पूर्ण अर्थ होता है उसे वाक्य कहते हैं। A group of words which makes a complete sense is called sentence. अर्थात अर्थपूर्ण शब्दों का समूह जिसका एक पूर्ण अर्थ होता है उसे वाक्य कहते हैं। Isn't it? Let's take the example. आइए उदाहरण देखें। डेविड कम्स here, David यहाँ आता है। Rohit believes in self study, Rohit स्वाध्याय में भरोसा करता है। The moon shines at night, चंद्रमा रात में चमकता है। बनावट के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं। आइए इन प्रकारों का अलग-अलग परिभाषा और उदाहरण के साथ अध्ययन कर समझने का प्रयास करते हैं। पहला सिंपल सेंटेंस, सरल वाक्य। दूसरा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, मिश्रित वाक्य। तीसरा कंपाउंड सेंटेंस, संयुक्त वाक्य।
अब अलग-अलग अध्ययन के तहत देखते हैं सिंपल सेंटेंस, सरल वाक्य। सरल वाक्य साधारण वाक्य से अलग होता है। सरल वाक्य में वाक्यों के बनावट के आधार पर एक मुख्य क्रिया का प्रयोग किया जाता है। मुख्य क्रिया ही सरल वाक्य को साधारण वाक्य से अलग करती है। आइए इसकी परिभाषा को समझते हैं। A sentence which has only one finite verb is called simple sentence. अर्थात वह वाक्य जिसमें एक मुख्य क्रिया फाइनाइट वर्ब होती है उसे सरल वाक्य कहते हैं। फाइनाइट वर्ब मुख्य क्रिया को अनेक नामों से भी जानते हैं, जैसे finite verb, main verb, principal verb. उदाहरण जानने के पहले हमें पहले मुख्य क्रिया को समझना चाहिए। मुख्य क्रिया का आशय ऐसी क्रिया से है जो वाक्य में प्रयुक्त अपने कर्ता के नंबर यानी वचन के अनुसार वाक्य में प्रयुक्त होती है। ये कर्ता के नंबर के अनुसार बदल जाती है, जैसा कि इन उदाहरण में स्पष्ट है। देखिए, the washerman washes clothes, धोबी कपड़े धोता है। We try sorry we stay at home, हम घर पे रहते हैं, हम घर पे ठहरते हैं। They decided to leave, वे जाने का निर्णय किए। ये सरल वाक्यों के उदाहरण हैं। स्टूडेंट्स, आपने देखा कि इन वाक्यों में, इन शब्द समूहों में केवल एक ही क्रिया है और वह मुख्य क्रिया है जो अपने कर्ता के नंबर के अनुसार बदल रही है। अर्थात जिन वाक्यों में मुख्य क्रिया हो और वह क्रिया अपने कर्ता के नंबर के अनुसार बदलती हो, उसे ही हम फाइनाइट वर्ब मुख्य क्रिया कहते हैं। और जिन वाक्यों में मुख्य क्रिया प्रयुक्त हो उसे हम सरल वाक्य कहते हैं। Now second type of sentence, complex sentence, मिश्रित वाक्य। मिश्रित वाक्य को हम निम्न प्रकार से परिभाषित करते हैं। Combination of principal clause and subordinate clause is called complex sentence.
अर्थात प्रधान उपवाक्य और आश्रित उपवाक्य के योग को मिश्रित वाक्य कहते हैं। प्रधान उपवाक्य और आश्रित उपवाक्य आपको कुछ नए शब्द लग रहे हैं जिनका अध्ययन हम क्लास के चैप्टर्स में कर चुके हैं। यानी प्रधान उपवाक्य और आश्रित उपवाक्य का अध्ययन आप अपनी पूर्ववर्ती कक्षाओं में विस्तृत रूप से किए हैं, जिसका आशय आप भली भांति समझते हैं। इस उदाहरण के माध्यम से भी हम आपको प्रधान उपवाक्य और आश्रित उपवाक्य को समझाने का प्रयास करते हैं। आइए एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करते हैं। Mohan says that man is mortal. Mohan कहता है कि मनुष्य नश्वर है। इसमें दो वाक्य है, Mohan says man is mortal. इन्हें जोड़ने के लिए आपने देखा कि ये दैट शब्द का प्रयोग किया गया है, यानी दैट को हम शब्द भेद के अनुसार कंजक्शन कहते हैं, संयोजक कहते हैं, और संयोजक वाक्यों में दो वाक्यों, दो शब्दों, दो उपवाक्यों को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है। अर्थात इस वाक्य में दो वाक्य हैं जिन्हें जोड़ने के लिए हम दैट का प्रयोग किए हैं, और ये दैट ही यह वाक्य के संरचना को बता रहा है कि यह कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। अब इसमें प्रधान उपवाक्य जैसा शब्द से आशय है कि प्रधान मीन्स मेन और वो पहले है, अर्थात मोहन सेज प्रधान उपवाक्य है और मैन is mortal ये संयोजक दैट के साथ जुड़ा हुआ है, अर्थात यह सबऑर्डिनेट क्लॉज। ठीक उसी प्रकार दूसरे उदाहरण में देखिए, she asked why they were late, इसमें भी दो वाक्य है, she asked they were late, दोनों को जोड़ दिया वाई से, तो ये हो गया कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, अर्थात उसने पूछा कि वे विलंब क्यों थे। नाउ थर्ड एग्जाम्पल्स, ये तीसरे उदाहरण को देखिए जो इन उपर्युक्त दो उदाहरणों से थोड़ा अलग लगता है, अर्थात we wished him good morning, इसमें कोई कंजक्शन नहीं है, यह दो वाक्य भी प्रतीत नहीं होता है। ये प्रथम वाक्य के समान इसमें हमको ये लगता है कि यह केवल एक ही वाक्य है, यह मिश्रित वाक्य नहीं है, बल्कि यह जो है आप देखिए सरल वाक्य। अब कॉम्प्लेक्स सेंटेंस मिश्रित वाक्य के तीन सब प्रकार होते हैं, जिन्हें हम नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज के नाम से जानते हैं। Now students, let's study it, learn it, try to understand it. Good morning students, हम क्लास का अध्ययन कर रहे हैं जिसमें क्लास के प्रथम प्रकार प्रिंसिपल क्लास का अध्ययन कर चुके हैं। अब सबऑर्डिनेट क्लास, सबऑर्डिनेट क्लास आश्रित उपवाक्य, a clause which depends on principal clause for its complete sense is called subordinate clause. वह उपवाक्य जो अपने अर्थ की पूर्णता के लिए प्रधान उपवाक्य पर आश्रित हो उसे आश्रित उपवाक्य कहते हैं। Examples, she reads when you help, जब आप मदद करते हैं वह पढ़ती है। When you reads subordinate clause है क्योंकि यह she reads प्रधान उपवाक्य पर आश्रित है। वेट टिल I return, मेरे लौटने तक प्रतीक्षा करो। टिल I return यह प्रिंसिपल क्लॉज वेट पर अपनी अर्थ की पूर्णता के लिए आधारित है। सबऑर्डिनेट क्लॉज तीन प्रकार के होते हैं। Noun clause, a clause which works as a noun. Examples, that he is honest is known to all. Is known to all is verb है और इस वर्ब का सब्जेक्ट है that is honest, जिसमें that conjunction है या सबऑर्डिनेट क्लॉज है जो नाउन का कार्य कर रहा है। I say that trains are not running, मैं कहता हूं कि रेलगाड़ियां नहीं चल रही हैं। That trains are not running, that trains are not running यह सबऑर्डिनेट क्लॉज है क्योंकि यह आई से प्रिंसिपल क्लॉज पर आधारित है। नाउन क्लॉज अर्थात नाउन के जो कार्य हैं वही नाउन क्लॉज के कार्य हैं और नाउन के निम्नलिखित कार्य होते हैं: subject, objects, complements, prepositional object and case in apposition, जिसका अध्ययन आप पूर्ववर्ती कक्षा में कर चुके हैं। अब दूसरा प्रकार है सबऑर्डिनेट क्लॉज का adjective clause. A clause which works as an adjective in a sentence. Examples, he lost the book which was costly. Book को विशेषता बताने वाला शब्द है which was costly या एडजेक्टिव क्लॉज है।
I know the man who broke the chair. मैं उस आदमी को जानता हूं जिसने कुर्सी तोड़ी थी। Who broke the chair, यह मैन की विशेषता बता रहा है, इसलिए यह एडजेक्टिव क्लॉज। तीसरा adverb clause, a clause which works as an adverb is called adverb clause. Although he is poor he is honest. Although he is poor, यह जो है noun adverb clause. The bus had gone before you reached. Before you reached यह सबऑर्डिनेट क्लॉज है और यह जो है एडवर्ब क्लॉज का काम कर रहा है। अब तीसरे प्रकार का जो क्लॉज होता है वो है कोऑर्डिनेट क्लॉज। कोऑर्डिनेट क्लॉज समानुपदी उपवाक्य। A clause which is equal to principal clause and introduced by a coordinating conjunction is called coordinate clause. Example, you came and they went. आप आए और वे चले गए। He is honest and his brother is laborious. वह ईमानदार है और उसका भाई परिश्रमी है। इस प्रकार आपने क्लास का अध्ययन किया और अब हम सिंथेसिस का अध्ययन करेंगे। That's all. Study it, learn it.